दोस्तों, आपका अपने चैनल health Gyan पे फिर से स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आई हूँ। दोस्तों, kidney से जुड़े कई बीमारियों में लक्षणों का सही तरह पता नहीं लग पाता। यही वजह है कि बहुत से लोग kidney की किसी न किसी समस्या से जूझ रहे हैं, लेकिन उन्हें पता ही नहीं है। इसका सबसे बड़ा नुकसान यह है कि जब तक उन्हें लक्षणों का पता चलता है, तब तक किडनियां फेल हो चुकी होती है। इस बारे में और भी डिटेल में जानने के लिए बने रहे हमारे साथ इस वीडियो के एंड तक। आपको kidney की बीमारी है या नहीं, यह जानने का एकमात्र तरीका है हल्के लक्षणों पर नज़र रखना। अगर आप high blood pressure, diabetes, kidney damage या आपकी उम्र 60 वर्ष से अधिक है तो आपको अधिक सावधान रहना चाहिए। हम आपको kidney की समस्या के कुछ शुरुआती लक्षण बता रहे हैं जिन पर आपको नज़र रखनी चाहिए। इन्हें समझकर आपको समय पर इलाज कराने में मदद मिल सकती है और आने वाले गंभीर खतरे को टाला जा सकता है। नंबर वन, अधिक थकान। अगर आप अधिक थके हुए हैं, कम ऊर्जा है या ध्यान केंद्रित करने में परेशानी हो रही है तो सतर्क रहें। गुर्दे के कार्य में गंभीर कमी से रक्त में विषाक्त पदार्थों और अशुद्धियों का निर्माण हो सकता है। यह लोगों को थका हुआ, कमज़ोर महसूस करने का कारण बन सकता है और ध्यान केंद्रित करना कठिन बन सकता है। नंबर टू, सोने में परेशानी। जब गुर्दे ठीक से फिल्टर नहीं करते हैं तो टॉक्सिन मूत्र के माध्यम से शरीर को छोड़ने के बजाय रक्त में रहते हैं। इससे सोना मुश्किल हो सकता है। क्रोनिक kidney की बीमारी वाले लोगों में स्लीप एपनिया सामान्य जनसंख्या के साथ तुलना में अधिक आम है। नंबर थ्री, ड्राई स्किन। किडनियां शरीर से अपशिष्ट और अतिरिक्त तरल पदार्थ निकालते हैं, लाल रक्त कोशिकाओं को बनाने में मदद करते हैं, हड्डियों को मजबूत रखने में मदद करते हैं और आपके रक्त में खनिजों की सही मात्रा को बनाए रखने के लिए काम करते हैं। सूखी और खुजली वाली त्वचा खनिज और हड्डी की बीमारी का संकेत हो सकती है, जो अक्सर गुर्दे की बीमारी के साथ होती है। नंबर फोर, यदि आपको अधिक बार पेशाब करने की आवश्यकता महसूस होती है, खासकर रात में, तो यह kidney की बीमारी का संकेत हो सकता है। जब kidney के फिल्टर डैमेज हो जाते हैं तो यह पेशाब करने की इच्छा में वृद्धि का कारण बन सकता है। कभी-कभी यह पुरुषों में एक मूत्र संक्रमण या बढ़े हुए प्रोस्टेट का संकेत भी हो सकता है। नंबर फाइव, एड़ियों और पैरों में सूजन। kidney का कामकाज प्रभावित होने से सोडियम रिटेंशन हो सकता है, जिससे आपके पैरों और घुटनों में सूजन हो सकती है। दिल की बीमारी, यकृत की बीमारी और पुरानी पैर की नसों की समस्याओं का संकेत भी हो सकता है।
नंबर सिक्स, भूख में कमी। कम भूख लगना kidney की बीमारी का एक बहुत ही सामान्य लक्षण है। kidney का काम प्रभावित होने और शरीर में विषाक्त पदार्थों का निर्माण इसका एक कारण हो सकता है। नंबर सेवन, मांसपेशियों में ऐंठन। उदाहरण के लिए, कम कैल्शियम का स्तर और खराब नियंत्रित फास्फोरस मांसपेशियों में ऐंठन में योगदान कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और ऐसी इंटरेस्टेड वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।